दिल्ली के कथित शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस में आरोपी बनाई गई पार्टी के खिलाफ ईडी ने अब बड़ी तैयारी शुरू कर दी है। आम आदमी पार्टी के खिलाफ चार्जशीट पर कोर्ट की ओर से संज्ञान लिए जाने के बाद केंद्रीय जांच एजेंसी अब संपत्ति जब्त करने जा रही है। ईडी के वरिष्ठ अधिकारियों ने बताया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी के खिलाफ जांच पूरी हो चुकी है। अधिकारियों ने बताया कि अब फोकस इस बात पर है कि किन संपत्तियों को अटैच किया जाए। उनका कहना है कि अपराध की आय 1100 करोड़ रुपए के बराबर संपत्ति जब्त की जाएगी। अभी तक ईडी ने इस केस में 244 करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच की है। 22 महीने से चल रही जांच अभी तक 18 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि 40 आरोपियों के खिलाफ 8 चार्जशीट दायर की जा चुकी है। चार दर्जन से अधिक छापेमारी हो चुकी है। नाम सार्वजनिक नहीं किए जाने की अपील करते हुए एक अधिकारी ने हिंदुस्तान टाइम्स से कहा, आरोपी नंबर सैंतीस और 38 बनाए गए अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के खिलाफ हमारी जांच पूरी हो चुकी है। हमारी टीम की ओर से दायर सभी आठ चार्जशीट का कोर्ट संज्ञान ले चुकी है और अधिकतर व्यक्तियों की जमानत खारिज की जा चुकी है। अब हम अपराध से प्राप्त शेष आय का पता लगाने और उसे अटैच करने की प्रक्रिया में हैं। जानकारों की माने तो आम आदमी पार्टी की चल अचल संपत्तियों को जब्त किया जा सकता है। पार्टी के बैंक खातों पर भी रोक लग सकती है। ऐसे समय पर यह कार्रवाई हो सकती है जब कुछ ही महीनों बाद दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने जा रहा है। यदि बैंक खाते अटैच कर दिए जाते हैं तो आम आदमी पार्टी के लिए अपने सबसे बड़े गढ़ और जन्मस्थली में चुनाव से पहले बड़ा आर्थिक संकट खड़ा हो जाएगा।